हेलो दोस्तों, welcome back to the channel. तो डियर फ्रेंड, जो आज का हमारा topic है वो है number system के regarding question and answer. Detail video मैंने ऑलरेडी दो बना रखे हैं, ठीक है, एक फ्रैक्शन पार्ट के लिए और एक विदाउट फ्रैक्शन। तो बेस्ड ऑन उन्हीं दो वीडियो के रिगार्डिंग मैंने ये कंसेप्ट दिया है, ठीक है। इसमें मैं कोई क्वेश्चन पूछूंगा, रन टाइम पे डालूंगा मैं क्वेश्चन, मुझे भी नहीं पता कि कौन सा क्वेश्चन मैं डालने वाला हूँ, ठीक है। जैसे कि स्क्रीन पे आप देख पा रहे हो टोटल कम्बिनेशन बारह कम्बिनेशन, तो बारह क्वेश्चन एटलीस्ट होंगे, ठीक है। तो इसमें क्या है कि हर एक क्वेश्चन के लिए एक टाइम फ्रेम मिलेगा, सेम टाइम फ्रेम आपको मिलेगा सॉल्व करने के लिए, उतना ही टाइम फ्रेम, मुझे भी नहीं पता है, ठीक है, answer मैं भी साथ में सॉल्व करूंगा आपके, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि हम लोगों को एक ऑन एन एवरेज टाइम पता चल जाएगा कि एक पर्टिकुलर क्वेश्चन को सॉल्व करने का ऑन एन एवरेज टाइम ये है। सपोज करो मैं थर्टी सेकेंड ले रहा हूँ, कोई वन मिनट ले रहा है, कोई थर्टी सेकेंड से भी लेस ले रहा है, ठीक है, बट एवरेज हमें पता चल जाएगा कि हाँ थर्टी सेकेंड मैक्सिमम लो, ठीक है, क्योंकि थर्टी सेकेंड से भी लेस वाले बंदे बहुत होंगे, ठीक है। तो कंपटीशन है, राइट। तो इससे क्या रहता है कि खुद को भी पता चलता है कि वो आप कितने लेवल पे हो, ठीक है। और इस वीडियो में मैंने कैलकुलेशन पार्ट को जहाँ तक हो सकता है ना लेस किया है, क्योंकि मैंने binary नंबर बेस्ड सिस्टम पे इसको कन्वर्ट करना सिखा रहा हूँ, ठीक है। आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, ठीक है, आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो टोटल नंबर बारह कम्बिनेशन है, ठीक है। और ये नीचे एक बाइट की वैल्यू है जिसमें ये फर्स्ट बिट है, second, third, fourth, so on, ठीक है। इस बाइट का यूज़ करके हम सारे number system को कन्वर्ट करेंगे एक दूसरे में, ठीक है। इसी के बेस पे मैं ये वीडियो बना रखी है, ठीक है। तो इसको आप अपनी नोटबुक पे लिख सकते हो, ठीक है, ताकि जब आप सॉल्व करो तो इसका आप यूज़ कर सको, क्योंकि मैंने अपने वीडियोस में इसका प्रॉपर यूज़ करने का तरीका बताया है, ठीक है। सिर्फ इसी को यूज़ करना, आपको मल्टीप्लिकेशन नहीं करनी, आपको डिवीज़न नहीं करनी number system को कन्वर्ट करने के लिए, राइट। हम सिर्फ number system में binary number system को यूज़ करेंगे ज़ीरो वन ज़ीरो वन की फॉर्म को कन्वर्ट करने में। किसी भी नंबर को पहले binary में करो, फिर binary से उस पर्टिकुलर नंबर में कन्वर्ट कर दो, बहुत ईजी है, ठीक है, ज़ीरो वन ज़ीरो वन की फॉर्म में। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। तो जो मैं फॉर्मेट आपको दूंगा वो रहेगा ऐसा, ठीक है। ये सपोज करो स्क्रीन पे आप देख पा रहे हो फॉर्मेट, यहाँ पे मैं एक octal नंबर डालूंगा, उसको कन्वर्ट करेंगे हम binary नंबर में। तो रन टाइम पे अब भी मैं एक octal नंबर डालूंगा, octal नंबर है ज़ीरो टू सेवन, ठीक है। तो कोई भी नंबर डाल दूंगा, सपोज करो, ठीक है, ये नंबर है, ये नंबर है। अब इसको binary में कन्वर्ट करना है, स्टार्ट।
कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो इसका जो आंसर है वो रहेगा आपका one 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 zero one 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 zero zero one zero. अगर आपने इससे पहले, मेरे से पहले सॉल्व कर लिया, एक्सीलेंट, ठीक है, बट नहीं किया है, पॉज कर सकते हो, अपना सॉल्व कर सकते हो और क्रॉस चेक कर सकते हो कि ये सही है या गलत है। बट आपको एक एवरेज टाइम पता चल गया कि इतने टाइम में ये सॉल्व हो रहा है। अब आप सपोज करो एवरेज टाइम मैंने कितना लिया, I think twenty twenty five second. आप एक मिनट से ज़्यादा ले रहे हो, वो गलत है। आपको अपनी कैलकुलेशन में भी स्पीड डालनी है, प्लस कंसेप्ट का भी पता होना चाहिए। एकदम मतलब दिमाग में हिट करना चाहिए कि हाँ ये ऑक्टल नंबर है, इसको binary में कैसे कन्वर्ट करना है, कौन से स्टेप फॉलो किए जाएंगे, ठीक है। स्टेप के रिगार्डिंग मैं लास्ट में एक हल्का सा आपको ओवरव्यू सबके रिगार्डिंग बताऊंगा, ठीक है, कि कैसे कैसे सॉल्व होते हैं। बट अभी के लिए, ठीक है, ये हो गया हमारा एक, तो ये था हमारा octal to binary. तो octal to binary हम क्या करेंगे, कलर कर देंगे इसको ग्रीन की ये कंप्लीट हो गया है। तो ग्रीन कलर में जो भी होगा वो कंप्लीट हो गया, जो बाकी है वो बचे हैं। तो अब जो येलो कलर में उनमें से हम एक एक करके पिक करेंगे, ठीक है। तो एक तो अपना हो गया, ठीक है, ये रहा आपका दूसरे क्वेश्चन का फॉर्मेट। अब भी मैं एक नंबर डालूंगा, Decimal नंबर, उसको हम कन्वर्ट करेंगे Hexadecimal में, ठीक है। तो रैंडम नंबर, सॉरी Decimal में रैंडम नंबर कहाँ से कहाँ तक होगा, ज़ीरो टू नाइन। तो कोई भी नंबर डाल लो, फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, ये डाल दिया मैंने एट्टी थ्री, ठीक है। छोटा नंबर इसलिए ले रहा हूँ ताकि कैलकुलेशन ज़्यादा ना करनी पड़े, आपको कंसेप्ट ज़्यादा क्लियर होना चाहिए, ठीक है। तो सॉल्व करो इसको भी, ठीक है। सॉल्व हो गया। तो इसका जो आंसर है वो है fifty three, fifty three. Eighty three decimal में अगर कन्वर्ट करेंगे Hexadecimal में तो उसकी वैल्यू आएगी फिफ्टी थ्री, ठीक है। क्रॉस चेक अगेन आप कर सकते हो। तो Decimal to Hexadecimal, ठीक है, तो इसको भी हम क्या करेंगे, कंप्लीट में मार्क करेंगे हम, ये रहा, ठीक है, Decimal to Hexadecimal. नेक्स्ट का फॉर्मेट रहा हमारा ये, ओके। तो अब जो हमारा क्वेश्चन है वो है ऑक्टल से Decimal में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो ऑक्टल में एक रैंडम नंबर ले लेता हूँ अगेन, ज़ीरो टू सेवन कोई भी नंबर डाल लो, ज़ीरो टू सेवन कोई भी, ठीक है। ये रहा अपना ऑक्टल नंबर। तो अब इस ऑक्टल नंबर को कन्वर्ट कर लो, ठीक है।
ओके डन जो इसका आंसर आएगा वो आएगा 410 Decimal वैल्यू, ठीक है। Octal की वैल्यू को 632 को चेंज करेंगे Decimal में तो उसका जो आंसर है वो 410 आएगा, ठीक है। तो ओके नेक्स्ट का जो हमारा, आप क्रॉस चेक करते जाओ, ठीक है, साथ में, बट आपको ऑन एन एवरेज टाइम का पता चल रहा है कि हाँ ये वाला कन्वर्ट करना है तो कितना टाइम लग रहा है, इसको कन्वर्ट करना है तो कितना टाइम लग रहा है, ठीक है। तो ये था Octal to Decimal, तो Octal to Decimal को भी हम मार्क कर लेंगे अपना ग्रीन की, ये भी कंप्लीट हो गया, ठीक है। नेक्स्ट का फॉर्मेट रहा हमारा ये, ओके, तो इसमें हम करेंगे Binary to Octal, ठीक है। तो बाइनरी नंबर कोई भी ज़ीरो वन की फॉर्म में लिख लो, उसको Octal में कन्वर्ट करना है। तो बाइनरी नंबर आप हमारा रहा ये, ठीक है, इसको आप Octal में कन्वर्ट कर लो। Octal में कन्वर्ट करके जो आंसर आएगा वो रहेगा आपका डन दो सौ छप्पन, टू फाइव सिक्स इसका आंसर है। इस बाइनरी नंबर का कन्वर्ट करके जब इस बाइनरी नंबर को जब हमने कन्वर्ट किया ना Octal में तो इसका आंसर रहा टू फाइव सिक्स, ठीक है। तो जस्ट इतना ही टाइम ले रहा है, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लेगा सॉल्व करने में, ठीक है। ये भी हमारा कंप्लीट हो गया, इसको भी आप मार्क कर सकते हो ग्रीन, ठीक है। सेम नेक्स्ट क्वेश्चन का फॉर्मेट रहा आपका, ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन का फॉर्मेट रहा आपका ये। इसमें आपको Decimal से Binary में कन्वर्ट करना है। तो Decimal मतलब ज़ीरो टू नाइन एक नंबर लिखूंगा, उसको हम कन्वर्ट करेंगे Binary में। तो ज़ीरो टू नाइन नंबर कोई भी हो सकता है, ठीक है। तो नंबर आपका रहा, ठीक है। अब इसको आपको Binary में कन्वर्ट करना है, ठीक है, करो कन्वर्ट, आंसर आ गया, ठीक है। तो Binary में जो इसका आंसर आएगा वो रहेगा आपका one zero zero one zero one zero, ये रहा आपका आंसर, ठीक है। तो ओके नेक्स्ट जो हमारे पास फॉर्मेट है, ओके, तो ये था हमारा decimal to binary, decimal to binary भी कंप्लीट हो गया, ठीक है। नेक्स्ट फॉर्मेट है हमारे पास Octal to Hexadecimal. एक Octal नंबर होगा, रैंडम कोई भी अभी डालेंगे तो Hexadecimal में कन्वर्ट करना है। Octal का मतलब है zero two seven, zero two seven means कोई भी नंबर डालो, ये आ गया, ठीक है। अब इसको Hexadecimal में चेंज करना, ये आ गया आपका Octal नंबर, इसको Hexadecimal में चेंज कर लो, ठीक है। तो इसका जो Hexadecimal आएगा वो रहेगा आपका निकल गया। जो इसका आंसर आपका रहेगा वो रहेगा six five nine six, six five nine six. तो आपका octal to hexadecimal भी कंप्लीट हो गया, तो ये वाला, ठीक है। क्रॉस चेक कर सकते हैं अगेन आप, ठीक है। तो नेक्स्ट जो हमारा फॉर्मेट रहेगा वो रहेगा ये, ये एक नंबर है Decimal जिसको हमें कन्वर्ट करना है octal में, ठीक है। तो Decimal कोई भी रैंडम नंबर लिख लो जिसे हम octal में कन्वर्ट कर सकें, ठीक है। तो, तो नंबर रहा ये, ठीक है। तो ये एक नंबर रहा, इसको कन्वर्ट कर लो अब octal में। सॉल्व हो गया। इसका जो आंसर है वो रहेगा आपका वन सेवन थ्री, ठीक है। क्रॉस चेक कर सकते हैं आप अगेन। तो ये रहा हमारा Decimal to Octal, ठीक है। Decimal to Octal ये रहा आपका, इसको भी ग्रीन कर लो, कंप्लीट हो गया, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारा फॉर्मेट रहेगा वो रहेगा ये, एक नंबर है Hexadecimal, उसको कन्वर्ट करना है octal में। तो Hexadecimal कोई भी नंबर मैं एक रैंडम राइट डाउन कर लूँगा, ठीक है। ये रहा आपका रैंडम नंबर। अब इसको कन्वर्ट करना है octal में, करो अगेन, करो जल्दी से।
Okay done, answer इसका है आपका आएगा answer one five two two five one three five. ये इसका इक्विवेलेंट ऑक्टल नंबर है हेक्साडेसिमल नंबर का, ठीक है। अगर ठीक है इससे फास्ट आप सॉल्व कर रहे हो ग्रेट, अगर टाइम लग रहा है तो आप ट्रिक देख सकते हैं, ठीक है। मैंने ऑलरेडी आपने दो वीडियो बना रखे हैं इसके रिगार्डिंग डिटेल में बताया जिसमें मैंने, ठीक है, एक फ्रैक्शन पार्ट के लिए, एक विदाउट फ्रैक्शन पार्ट के लिए, ठीक है। ओके, तो ये था हेक्साडेसिमल और ऑक्टल, Hexadecimal to Octal ये रहा, ये भी हमारा कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो नेक्स्ट जो फॉर्मेट है वो रहा आपका ये, ये फॉर्मेट है जिसमें आपको बाइनरी से हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करना है। तो कोई भी एक रैंडम नंबर लिख लो बाइनरी, ठीक है, ये रहा। अब इसको कन्वर्ट करना है हमें हेक्साडेसिमल में, तो ठीक है सॉल्व करो इसको। सॉल्व हो गया, तो इसका जो आंसर रहेगा वो रहेगा वन सेवन फाइव। इस बाइनरी नंबर को कन्वर्ट करके हेक्साडेसिमल में आपका आया है ये वन सेवन फाइव, ठीक है। अगेन क्रॉस चेक करिए। ओके, तो हमारा अभी हुआ है binary to hexadecimal, means ये कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो अभी ग्रीन कर लेंगे। नेक्स्ट जो हमारा फॉर्मेट रहेगा वो रहेगा ये। तो इसमें आपको हेक्साडेसिमल नंबर को चेंज करना है Decimal नंबर में, ठीक है। तो एक random hexadecimal number write down कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल एफ फाइव, एक स्मॉल नंबर रखेंगे ताकि नंबर बड़ा होगा तो कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा हो जाएगी, ठीक है। कंसेप्ट आपको यहाँ से पता चल जाएगा, ठीक है। तो ओके, इसको सॉल्व कर लो अब आप। ओके, तो इसका जो आंसर है वो रहा आपका टू फोर्टी फाइव, ठीक है। ये इस नंबर को आप कन्वर्ट करोगे Decimal में तो आपका नंबर आएगा two four five. Again cross check करिए और टेस्ट करिए कि कितना जल्दी आप सॉल्व कर पा रहे हो, ठीक है। ओके, नेक्स्ट जो हमारा फॉर्मेट रहेगा, ओके, तो ये नंबर था हमारा Hexadecimal टू और Decimal, Hexadecimal to Decimal ये वाला, ठीक है। नेक्स्ट फॉर्मेट हमारा रहा ये। ओके, तो बाइनरी, ओके, तो हेक्साडेसिमल से आपको नंबर को चेंज करना है बाइनरी में, तो कोई भी हेक्साडेसिमल नंबर यहाँ पे आप राइट डाउन कर लो, ठीक है। फॉर एग्जांपल ये रहा आपका, ठीक है। इसको हमें चेंज करना है binary में, तो ठीक है, इसको सॉल्व कर लीजिए, ठीक है। ओके, तो सॉल्व हो गया। तो इसका जो Answer रहेगा आपका वो रहेगा one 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 zero one zero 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 one one zero one zero one one zero one zero one one zero one, ठीक है। ऐसे ना हो लिखने में गलती कर दी हो मैंने, ठीक है। तो एक बार क्रॉस चेक कर लेना, वैसे Answer ये सही है, ठीक है। तो अगेन क्रॉस चेक करिए, गलत है तो कमेंट करिए कि गलत है, ठीक है। और नेक्स्ट है हमारा, तो ओके ग्रेट, Hexadecimal से नंबर binary में ऑलरेडी हमने कंप्लीट कर लिया, तो ये भी आपका नेक्स्ट नंबर है जो हमारा फॉर्मेट रहा ये। इसमें हम binary से Decimal में कन्वर्ट करेंगे, तो binary नंबर कोई भी राइट डाउन कर लो, ठीक है। फॉर एग्जांपल ये, अब इसको कन्वर्ट कर लो आप Decimal में, इसकी वैल्यू फाइंड आउट कर लो, ठीक है। हो गया, तो इसका जो Answer है वो रहेगा आपका 45, ठीक है। तो ये रहा हमारा last one binary to decimal, ये भी कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो I hope कि आपको ना इसमें एक एवरेज टाइम मिल चुका है कि एक पर्टिकुलर क्वेश्चन को, इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए, एक पर्टिकुलर नंबर को दूसरे नंबर में कन्वर्ट करने के लिए कितना टाइम लग रहा है, ठीक है। अगर आप ज़्यादा टाइम ले रहे हो तो definitely you need to improve yourself. अगर आप लेस टाइम ले रहे हो तो वेल एंड गुड, ठीक है। अगर एवरेज टाइम ले रहे हो ना तो स्टिल आप और अच्छे से कर सकते हो, ठीक है, उसको फास्ट कर सकते हो, ठीक है। आप मेरे से ज़्यादा फास्ट कर लोगे इतना मुझे पता है, क्योंकि कैलकुलेशन सभी की क्लियर होती है, बहुत फास्ट होती है इवन काफ़ी लोगों की, ठीक है। बट कंसेप्ट का कई बार पता नहीं होता कि हाँ पर्टिकुलर मोमेंट पे एकदम जब क्वेश्चन आता है कि Hexadecimal to Decimal, हाँ तो इसमें करना क्या पहले, तो ये क्लैरिटी हो जाएगी ना एक बार। तो ये क्लैरिटी इसलिए हो जाएगी क्योंकि मैंने कोई ज़्यादा तरीके यूज़ नहीं किए हैं। एक number system को binary के थ्रू मैं इनको कन्वर्ट करता हूँ, ठीक है, जो कि बहुत ईजी है, मुझे याद भी नहीं रखना पड़ता। मुझे पता है कि मैंने कोई भी नंबर है binary, binary से पर्टिकुलर नंबर में कन्वर्ट कर लूँगा।
एक सिंपल सा फंडा रखा है, ठीक है। अगर मैं मल्टीप्लिकेशन डिवीज़न वाला फॉर्मूला चलाऊँगा ना तो उसमें मेरे को कंफ्यूज रहेगा कि किसमें मेरे को मल्टीप्लिकेशन यूज़ करनी है, किसमें मेरे को डिवीज़न यूज़ करनी है, ठीक है। तो ओके, एक रैंडम गो थ्रू कर लेते हैं कि ये कैसे सॉल्व हो रहे हैं, ठीक है। जो फर्स्ट वन था ये जो अभी हमने सॉल्व किया है, बाइनरी नंबर को हमने किया Decimal, तो ठीक है, जो ऑन बिट है ना उन सबको काउंट करते जाओ। फर्स्ट बिट ऑन है, फर्स्ट बिट की वैल्यू ये है, थर्ड फोर्थ ऑन है तो थर्ड फोर्थ की वैल्यू ये है, ठीक है, और लास्ट में ये है सिक्स वाली, तो ये हो गया ऑन एक चार आठ और बत्तीस, इन सबको ऐड करोगे तो फोर्टी फाइव आएगा, ठीक है। ये हो गया आपका binary to decimal. नेक्स्ट था हमारा जो हमने Hexadecimal to Binary किया था, तो सिंपल है, हेक्साडेसिमल में डी को फोर बिट की बाइनरी वैल्यू में रिप्रेजेंट कैसे किया जाता है, डी को ये किया जाता है, ठीक है। डी का मतलब है आई थिंक थर्टीन, ठीक है, तो थर्टीन को हम लिखते हैं फोर बिट बाइनरी में ऐसे, ठीक है, कैसे, one four eight eight twelve और वन थर्टीन। सेम ए को भी लिख लो, ठीक है, फिर फाइव को भी लिख लो, फिर थ्री फोर एफ, और ये इनकी बाइनरी वैल्यू आ गई डायरेक्ट, ठीक है। नेक्स्ट था Hexadecimal to Decimal, सिंपल है, इसकी बाइनरी लिख लो, इसकी बाइनरी लिखते में क्या कोई ज़्यादा वो है, ठीक है, ये रही और प्लस आगे रहेगी आपकी जीरो वन जीरो वन, ये आपकी एफ फाइव की बाइनरी है जो विद इन दो से तीन सेकंड में सॉल्व हो गया, ठीक है। अब इसकी जो जो बिट ऑन है उस नंबर को काउंट कर लो तो आपको अपना Decimal नंबर मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा binary to hexadecimal, नेक्स्ट है हमारा binary to Hexadecimal. इसमें भी आपको चार के पेयर बनाने हैं, ये चार के पेयर की वैल्यू है फाइव, नेक्स्ट चार के पेयर की वैल्यू है सेवन और नेक्स्ट है वन, तो डायरेक्ट सॉल्व हो गया। हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करना है तो फोर के पेयर बना लो बाइनरी के, ठीक है। नेक्स्ट है hexadecimal to octal, hexadecimal to octal कैसे करेंगे, हेक्साडेसिमल में डी को फोर बिट वैल्यू में लिखो, फिर जब ये सारे आप काउंट करके लिख लोगे उनको थ्री बिट की वैल्यू में सॉल्व कर लेना है, ठीक है, क्योंकि ऑक्टल को हम थ्री बिट वैल्यू में रिप्रेजेंट करते हैं बाइनरी, ठीक है। तो ये वैसे हो जाएगा, थोड़ा लेंथी होगा पर बहुत ईजी है, लेंथी है पर डिफिकल्ट नहीं है, ठीक है, रिमेंबर। और नेक्स्ट है हमारा decimal to octal. Decimal to octal क्या बोलता है, अगेन इसकी बाइनरी लिख लो और उस बाइनरी को तीन तीन के पेयर बना के right to left three three के पेयर बना के उसकी ऑक्टल वैल्यू यहाँ आ जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट है आपका octal to hexadecimal, again octal है, इसकी थ्री बिट बाइनरी वैल्यू लिख लो सिंगल सिंगल डिजिट की, ठीक है, और फिर उसको फोर बिट जो बाइनरी आएगी उसको फोर बिट के पेयर में डिवाइड कर लो और उस फोर बिट की जो इक्विवेलेंट Hexadecimal वैल्यू होगी वो रहेगी ये, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा Decimal to Binary.
सिंपल है, इस Decimal सेवेंटी फोर को ये टू ऐड करोगे, एट करोगे, सिक्सटीन थर्टी टू, और ये रहा आपका सिक्सटी फोर ऐड करोगे तो आपका सेवेंटी फोर आ जाएगा। तो नेक्स्ट जो हमारा है वो है binary to octal. Binary to octal simple है। Binary to octal क्या होता है? Octal के लिए आपको थ्री बिट वैल्यू के पेयर चाहिए होते हैं, थ्री बिट, ठीक है। Three bit right to left चलो, ये तीन बिट, ये तीन बिट की वैल्यू आपकी होती है सिक्स। अगेन इस ये जो तीन बिट है उसकी वैल्यू हुई आपकी फाइव, और ये तीन बिट की वैल्यू हुई आपकी टू, ठीक है। आगे कोई मतलब ये दो ही बिट है ना, तो एक ज़ीरो ऐड कर लेते हैं क्योंकि उसकी कोई वैल्यू नहीं होती है लेफ्ट साइड जब भी आप ऐड करोगे, ठीक है। नेक्स्ट जो था हमारा वो है octal to decimal. Octal to decimal again two की थ्री बिट binary वैल्यू लिख लो, थ्री की सिक्स की, और उसको कन्वर्ट कर लो Decimal में, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो है अपना Decimal to Hexadecimal. तो Decimal में ये तीन वैल्यू है, ठीक है। एट्टी थ्री है, इसकी Binary लिखो पहले और उस Binary को फोर फोर बिट के पेयर में डिवाइड करके उसकी Hexadecimal वैल्यू आपको मिल जाएगी, ठीक है। जो फर्स्ट वन था हमारा वो था octal to binary. Octal to binary simple सा है। अब टू की थ्री बिट वैल्यू क्या है, ये सिक्स की क्या है थ्री बिट, ये थ्री की क्या है, थ्री की आपकी रही ये, और सेवन को कैसे डिनोट किया जाता है, सेवन को किया जाता है ये। तो ये होगी आपकी Binary इक्विवेलेंट, ठीक है। इन फ्यूचर अगर आपको ये वीडियो सही लगा तो और हम वीडियो बना सकते हैं इसके पार्ट्स, ठीक है, जिस जिसमें हम और मल्टीपल क्वेश्चन शेयर करेंगे, ठीक है। एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा जिसमें हम फ्रैक्शन पार्ट के क्वेश्चन भी रखेंगे, ठीक है, क्योंकि हमने ऑलरेडी दो वीडियो जो डिटेल वीडियो बना रखे हैं, एक फ्रैक्शन पार्ट के लिए और एक विदाउट फ्रैक्शन पार्ट के लिए। तो जो विदाउट फ्रैक्शन पार्ट है वो तो आज ट्वेल्व सिनेरियो हमने कंप्लीट कर लिए, फ्रैक्शन पार्ट वाले ट्वेल्व सिनेरियो हम कंप्लीट करेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो okay friend, thanks for watching the video. अगर वीडियो अच्छा लगे ना तो प्लीज़ शेयर, सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें। Thank you, thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।